2047 का जो संकल्प है कि विक्सित भारत का जो संकल्प है हम प्रथम economy बनेंगे अध्यक्ष महोदे मैं आपकी धन्यवादी हूँ कि आज मुझे आपने 2024 के इस बजट में अपने विचार रखने का अवसर दिया है और साथ ही मंडिक शेतर की जनता जिन्होंने मुझे अपना प्रतिनिधी चुनकर यहां उनके पक्ष की बात रखने का मौका दिया है उनकी भ्याभारी हो यह जगा मेरे लिए बहुत नहीं है मैं एक नहीं सांसद हूँ मगर मुझे इस बात का अभास है कि यह जो अठार्मी लोगसभा है यह कोई सामान्य लोगसभा नहीं है इस लोगसभा का जो चुनाव हुआ है उसमें हमारे जो शिश नेतित्व हैं हमारे मान्य परधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी ने लगातार तीसरी बार परधान मंतरी बनकर पिछले साथ सालों का जो रिकॉर्ड तोड़ा है उसके लिए हम सब उन्हें जो है वो हातिक बधाई देते हैं साथ ही बधाई के पातर हैं हम सब भात्य जंता पार्टी के लोग जिनें ये सौभागय प्राप्त हुआ और मैं ये भी मानती हूँ के हमारे भात्य वर्ष की जंता जिनोंने एक स्थेर, सहज और सफल सरकार को चुना है और एक संकल्प को चुना है वो भी बधाई के पातर है महोदे जी हम सब जानते हैं के आज से दस साल पहले हमारे देश की अर्थववस्था का क्या हाल था आज से दस साल पहले हमारी संगहर्ष सील जो एक चर्मराती और एक लड़कराती अर्थववस्था जो कहीं 11 वार में नंबर पर थी और सारा देश जो है उसको लेकर चिंती तरहता था पिछले दस सालों में वो अर्थववस्था 11 में से पांच में नंबर पर आई है और बहुत तिवरता से जो है तीसरे नंबर की तरफ जा रही है यह जो 2024 का बजट है यह सब वर्गों को जो है वो शक्ति परदान करने वाला बजट है इस बजट से जो है वो हमारी अर्थववस्था को भी तीवरता मिलेगी महोदे जी और जो हमारा 2047 का जो संकल्प है कि विकसित भारत का जो संकल्प है हम प्रथम एकॉनमी बनेंगे वो भी इस बजट से हम पूरी उमीद है एक कदम हम उस संकल्प के जो है वो करीब जाएंगे महोदे जी पिछले साल हमारे हिमाचल परदेश में एक बहुत बड़ा प्रकृतिक संकट आया एक बहुत बड़ी बाड आई जिससे ना जाने कितने जन धन पशू जमीन की हमारे लोगों को जो है वो हानी हो गई लेकिन दुख की बात ये है कि अभी भी हमारा हिमाचल प्रदेश जो है उस त्रास्ती के परभाव से जो है उसके परभाव से उसकी हानी से बाहर नहीं आपा रहा है और उसका जो मूल कारण है वो है वहां की जो कॉंग्रेस की सरकार है उनका जो लापरवाही है और उनकी जो भष्टाचार नीतियां है आज भी हमारे लोग जो है उस बाड़ के परभार से जो पीडित हैं मैं आदर्निया और मानिया हमारी जो विक्त मंत्री है शिर्मती सिता लमन जी का मैं अभार व्यक्त करती हूँ कि उन्होंने हमारी हिमाचल की जनता के लिए जो है एक स्पेशल रिलीफ फंड की जो घोशना की है हम सब हिमाचल वासियों की तरफ से हम आपका अभिनंदन करते हैं और हम आपका अभार प्रियक्ट करते हैं महोदे जी मुझे ये जानके और आपको बताकर इस बात की खुशी भी होती है और खेद भी होता है कि जितना काम पिछले दस वर्षों में हमारी भातिय जनता पार्टी ने हिमाचल परदेश में किया है वो उतना काम हमारे आजादी के बाद साट सालों में भी हिमाचल परदे आप सब हिमाचल जाते रहे होंगे और आप सब ने देखा होगा कि वहां पर जो है आज से आजादी के साथ साल तक सिर्फ कुछ रोड बने थे और वो भी हमारे मानिया जो पुर्व परधान मंतरी अडल बिहारी जी रहे हैं उन्होंने अपने कारेकाल में जो है वो ग्रामिन परधान मंतरी सडक योजना के अंतरगत वो रोड बनाये थे लेकिन पिछले दस वर्षों में परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी की सरकार ने हमारे क्षेतर को जो है एम्स, ट्रिपल आईटी, आयायम जैसे वैश्विक स्थर के जो है वो संस्थान दिये हैं और वंदे भार जैसी ट्रेन को हमारे हिमाचल में पहुंचाया है, हमारे हिमाचल जैसे छोटे से राच्य को साड़े तीन हजार करोड की लागत का मनालिक किर्टपुर जो है वो हाईवे दिया हुआ है, जिसमें माने मोदे जी पांच से जादा टनल है और सेंतिस से जादा उसमें ब्रिज टनल है, विश्व की सबसे लंबी टनल है और वो एक सिंगल टूब हाईवे जो है, वो पूरे विश्व के लिए जो है एक बहुत बड़ा उधारन है और उसके साथ ही 11,000 क्रोड के हाईडल प्रोजेक्स हमारे हिमाचल परदेश को दिये हैं, अगर मैं ये सूची यहाँ प परदेश एक ऐसे राजे है, जो पूरी तरह से शौच फ्री है, और वहाँ घर-घर में जो है, वो गैस चुले का कनेक्शन लगा है, एक भी माता, एक भी बहन गैस चुले के कनेक्शन के बिना नहीं है, और मेरा ये जो सवभाग्य है, अठारमी लोग सभा में, महोदे जी मेरा ये सवभाग्य है, कि जब मैं यहाँ पे आई थी, तब महिला आरक्षन बिल, जो राजनिती में महिलाओं को जो है, 33% आरक्षन देता है, वो बिल भी पारित हुआ था, तो मेरे लिए बड़ी ही ये सवभाग्य शाली जो है, आठारमी जो लोग सभा है, और मैं ये कह चाहूंगी कि ये जो बिल है, या वश्य ही इंप्लोईमेंट हो, या चाहे स्टार्ट अप इनोवेशन हो, चाहे हमारे गरीब और मिडल क्लास को टैक्स रिलेक्सेशन हो, या हमारे जो अनदाता किसान हो, उन पे फोकस हो, ये मैं इसे होलसम बजट कहती हूँ, और मेरी ए इस विश्य में सोचें, और मुझे लगता है ये जो बजट है, हम हिमाचल के वासी जो है, इसका पूरी तरीके से जो है, वो वेलकम करते हैं, और धन्यवाद.